पॉइंट देखोगे तो ये यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ पे वाई वन लिखा हुआ है। कई बार बोर्ड के अंदर क्या होता है कि हमारा ये जो मोड बटन है ये ऑटोमेटिक काम करता रहता है। जैसे कि कई बार ब्लूटूथ मोड लगाते ब्लूटूथ मोड है, ये एफएम मोड पे चला जाता है। देख लो इस टाइप की ये हमारी मेन आईसी है। तो इस तरीके से आपको देख के लगाना पड़ेगा।
नमस्कार।
और दोस्तों, Technical jugaad hindi चैनल की एक नई video में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है राज और आज की video के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास डब्ल्यू एस आठ सौ सतासी मॉडल नंबर का ये bluetooth speaker है। और इस स्पीकर को लेके ना मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि सर हमारा स्पीकर ऑन नहीं हो रहा है। तो देखिए फ्रेंड, मैं रिप्लाई में आपको हमेशा मैसेज करता हूं कि सबसे पहले आप battery की जो वोल्टेज है उसे चेक करें और उसके बाद ऑन ऑफ बटन को शॉर्ट करके देखें, जिससे हमें पता चले कि एक्चुअल में प्रॉब्लम कहाँ पे है। लेकिन काफ़ी सारे जो नए यूज़र हैं वो video को पूरा नहीं देखते, जिसकी वजह से उनको पता ही नहीं चलता कि शॉर्ट क्या होता है, battery वोल्टेज कितनी चेक करनी है, कितनी होनी है। तो जिस वजह से उनकी जो प्रॉब्लम है सोल्व नहीं होती या फिर उनको समझ नहीं आता कि ये शॉर्ट क्या कह रहे हैं सर। तो आज की video के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से बताऊंगा फ्रेंड इस स्पीकर के बारे में कि अगर आपकी वायर, अगर कोई सी भी वायर हट जाती है, स्पीकर की वायर हट जाए या battery की वायर हट जाए, तो आप कैसे पहचान के उस वायर को लगाओगे। और दूसरा, अगर आपका स्पीकर ऑन नहीं हो रहा तो कैसे आप चेक करोगे और कैसे कंफर्म करोगे कि आपके स्पीकर में वही चीज़ ख़राब है। तो video को आप शुरू से एंड तक देखें। और video को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड कि अगर आपको हमारी ये video पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करें, अदरवाइज video को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय ना गवाते हुए video कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमें क्या करना है, इस स्पीकर के सर्किट को बाहर निकालना है। तो इस सर्किट को बाहर निकालने के लिए हमें इसके पेज को खोलना पड़ेगा। तो जो इस टाइप के स्पीकर आते हैं फ्रेंड, उसके अंदर पीछे की तरफ हमारे पेज दिए होते हैं। तो सिंपली हमें ये जो आपको फॉर्म दिखाई दे रहा है, अगर आप अपना स्पीकर पहली बार खोल रहे हो तो फॉर्म के नीचे इसके पेज छुपे होते हैं। तो आपको इस तरीके से पेचकस वगैरह लेना है और इस तरीके से दबा दबा के देख लेना है, या फिर आप पूरे फॉर्म को भी निकाल सकते हो, लेकिन ये पूरा फॉर्म टुकड़े में निकलेगा तो ऐसे में इसकी रौनक कम हो जाएगी। तो आप सबसे अच्छा तरीका यही है कि ऐसे दबा दबा के करो। जहाँ पे होल होगा ये तो पेचकस आपका अंदर चला जाएगा और वहाँ से आप घुमा के पेच को निकाल सकते हो। तो चलिए मैं फटाफट इसको निकाल लेता हूँ। तो निकालने के लिए देखिए फ्रेंड, ये स्पीकर पहले भी एक बार खुल चुका है, इसके अंदर कुछ ना कुछ रिपेयर हुआ है। तो अब हम इसके अंदर निशान लगा हुआ है तो मैं फटाफट इसको खोल लेता हूँ, लेकिन आपको उसी तरीके से खोलना है जैसे मैंने आपको बताया है। तो इस तरीके से हम इसको खोल लेते हैं, ये देखिए। और सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड कि एंटीना वायर कहाँ पे लगेगी और ये battery वायर कहाँ पे लगेगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको खोल दिया, इसको हम रखते हैं साइड में। और ये बटन के ऊपर ये प्लास्टिक है, इसको भी हम साइड में रखेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये हमारा मेन बोर्ड है और ये हमारा ऑन ऑफ बटन है। तो इसको हम ऊपर की तरफ आराम से उठाएंगे। जब भी आप कोई भी चीज़ निकालो तो बिल्कुल प्यार से आपको खोलनी है।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैंने इसको उठा लिया है और यहाँ पे ये जो इसके साथ धागा है, इसके साथ ये देखिए पीले रंग की वायर लगी हुई है। तो ये जो वायर है ये हमारी अंटीना की है और यहाँ पे देख लो आप एक बार अच्छे से देख लो कौन सी वायर कहाँ पे लगी हुई है। तो फ्रेंड ये जो वायर है हमारी कहाँ पे जुड़ी हुई है, यहाँ पे ये पॉइंट बना हुआ है, यहाँ पे हमारी ये अंटीना की वायर जुड़ी हुई है। अब इसके अंदर क्या है फ्रेंड कि यहाँ पे कुछ लिख नहीं रखा, जैसे कि सभी पॉइंट के अंदर लिखा होता है, जो इस टाइप के स्पीकर आते हैं वहाँ पे कुछ ना कुछ लिखा होता है, लेकिन मार्केट के अंदर ना इस टाइप के डब्ल्यू एस आठ सौ सत्तासी मॉडल के काफ़ी सारे स्पीकर आते हैं जिसके अंदर ये जो बोर्ड होते हैं ये हमारे बिल्कुल अलग होते हैं। ये देखिए एक दो बोर्ड मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देख लो मेरे पास एक और पुराना बोर्ड है, ये भी हमारा डब्ल्यू एस आठ सौ सत्तासी मॉडल का Bluetooth speaker है, लेकिन इसके अंदर अगर आप अंटीना की वायर का पॉइंट देखोगे तो ये यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ पे वाई वन लिखा हुआ है, जबकि ये जो हमारा बोर्ड है इसके अंदर जो अंटीना की वायर लगी हुई है यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ। और ये जो आपको साथ में दिखाई दे रहा है, एक बार मैं आपको जूम करके दिखा दूं, ये जो आपको साथ में दिखाई दे रहा है ना वी प्लस, तो ये वी प्लस किस चीज़ का है, ये हमारे बटन का पॉइंट है, यानी ये वॉल्यूम प्लस वाली बटन है। यहाँ पे आप देखोगे तो वी माइनस लिखा हुआ है, ये देख लो वी माइनस लिखा हुआ है, तो ये वॉल्यूम माइनस वाली बटन है। तो ये जो अंटीना वाली वायर है इस पॉइंट के लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ। तो ऐसे कई बोर्ड के अंदर तो आपको आइडिया लगाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा, और ये चीज़ें आपको काम अगर आप करते रहोगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा फ्रेंड, जैसे कि मुझे पता चल जाता है। बाकी अगर आपको इस टाइप का बोर्ड ना हो, आपके पास कोई दूसरा बोर्ड हो, तो वाई वन देख लेना, इसके पास में ही आपको पॉइंट मिल जाएगा, वाई वन लिखा होगा, जैसे कि इस बोर्ड के अंदर लिखा है, आप पहचान के लगा सकते हो, ठीक है। और नहीं तो आप अंटीना की वायर को छोड़ भी सकते हो, क्योंकि अधिकतर क्या होता है कि ये जो वायर किस चीज़ के काम आती है, जो ये वायर होती है, अधिकतर लोग मुझे कमेंट करके बोलते भी हैं कि सर हमारी ये जो वायर है अंटीना वाली ये निकल गई है, तो क्या हमारा स्पीकर काम करेगा कि नहीं करेगा। तो ये जो अंटीना वायर होती है फ्रेंड, ये स्पेशली किस लिए होती है कि अगर हम अपने स्पीकर के अंदर एफएम वगैरह यूज करते हैं तो वहाँ पे उसको सिग्नल अच्छे तरीके से मिले, ताकि हमारा एफएम के अंदर जो भी चैनल वगैरह पकड़ते हैं वो अच्छे तरीके से रेंज आए और हमें साफ आवाज़ सुनाई दे, ठीक है। तो इसलिए इसको यूज किया जाता है। अब ऐसा नहीं है कि अगर आप इस वायर को हटा दोगे तो आपका स्पीकर काम करना बंद कर देगा। बाकी जो इसके और फंक्शन है, जैसे कि हमारे ये स्पीकर के अंदर क्या ब्लूटूथ से काम करता है, हमारा ये यूएसबी से काम करता है, हमारा मेमोरी कार्ड से काम करता है, तो बाकी फंक्शन हमारे काम करेंगे। सिर्फ एफएम मोड के अंदर ये होगा कि अगर आप इसे एफएम मोड पे यूज करोगे और इस वायर को आप हटा दोगे तो हमारा एफएम नहीं पकड़ेगा, बस यही चीज़ है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। अब ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब देखिए फ्रेंड, काफ़ी सारे जो और मेरे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर हैं ये कमेंट करते हैं कि सर हमारी एक वायर निकल गई, हमारी दो वायर निकल गई, हमारे स्पीकर की वायर निकल गई, हमारी बैटरी की वायर निकल गई। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, इस टाइप के कोई भी स्पीकर हो, मार्केट के अंदर जितने भी स्पीकर आ रहे हैं जी, उसके अंदर कैसा ही बोर्ड का डिजाइन हो, उसके अंदर जो टोटल वायर होती है हमारी है, ठीक है। एक तो हमारी एंटीना वाली होगी, दो हमारी बैटरी की वायर होगी और दो हमारी स्पीकर की होगी। उसके अलावा आपको छठी वायर कोई सी भी नहीं मिलेगी। अब यहाँ पे देखिए, ये तो हो गया, मैंने एंटीना का आपको बता दिया। अब जो भाई कमेंट करके बोलते हैं कि हमारी बैटरी की वायर निकल गई है या स्पीकर की वायर निकल गई है, हमें पता नहीं चल रहा कि कौन सी वायर कहाँ पे जोड़ें, तो उसका तरीका आप देखो। अब मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ से इस वायर को पहले हटा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा आसानी हो जाए। ये मैं सारी वायर को हटा रहा हूँ यहाँ पे फटाफट, और एक एक तरीका मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको प्रैक्टिकली समझ आ जाए। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने क्या करा, यहाँ से इस वायर को हटा दिया। अब यहाँ पे हम ये मान के चलेंगे कि हमारी ये जो वायर है निकल गई है और हमें पता नहीं है कि कौन सी वायर कहाँ पे जोड़नी है। तो किस तरीके से हम पता लगाएंगे, तो देखिए फ्रेंड, इसके अंदर अक्सर लोगों को प्रॉब्लम क्या आती है, कुछ लोगों को तो प्रॉब्लम ये आती है कि इसके अंदर जैसे कि ये वायर निकल गई, अब यहाँ पे टोटल चार वायर हैं, तो इसके अंदर वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार इसके अंदर बैटरी की वायर कौन सी है और स्पीकर की वायर कौन सी है। कुछ लोगों को तो ये प्रॉब्लम है और कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम आती है कि इसके अंदर तो पता है कि उनको कि ये जो दो वायर है ये हमारी बैटरी की है और ये जो दो वायर है ये हमारे स्पीकर की है, लेकिन उनको ये नहीं पता चलता कि बोर्ड के अंदर वायर कहाँ पे जोड़नी है। तो देखिए बोर्ड के अंदर आपको किस तरीके से पहचानना है और इसके बारे में मैं आगे चल के बताऊंगा कि कैसे आप पहचानोगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस बोर्ड को हम जूम करते हैं इस तरीके से, थोड़ा सा मैं जूम करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड कि कुछ इस तरीके से ये हमारा बोर्ड दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे अब वायर हमारी निकल गई है, हमें नहीं पता कि कौन सी वायर कहाँ पे जुड़ेगी। तो देखिए किस तरीके से आपको देखना है। तो यहाँ पे आपको बोर्ड को अच्छे से देखना है। कई बोर्ड के अंदर ये होता है कि यहाँ पे पॉइंट दे रखा होता है, कहीं पे यहाँ पे दे रखा होता है। कई स्पीकर होते हैं कि उसके अंदर बैटरी की, अगर आपको बैटरी की वायर जोड़नी है तो उसके अंदर क्लिप सिस्टम दे रखा होता है। तो आपको पहले ऐसे देख लेना है। और उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आप किस तरीके से देखोगे, ये जो बोर्ड है मेरे पास, यहाँ पे हमारी वायर जुड़ी हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमें पता कैसे चलेगा कि यहाँ पे बैटरी की वायर जुड़ेगी, यहाँ पे स्पीकर की जुड़ेगी। तो यहाँ पे आप बोर्ड के ऊपर देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है एस पी प्लस और एस पी माइनस। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जिस भी बोर्ड के अंदर आपको एस पी प्लस या एस पी माइनस या फिर कई बोर्ड के अंदर ये लिखा होता है एस प्लस और एस माइनस, तो जिस भी बोर्ड के अंदर ये चीज़ आपको लिखाई दिखाई दे तो समझ जाओ कि वहाँ पे हमारी जो वायर जुड़ेगी वो हमारे स्पीकर की जुड़ेगी। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अब ये जो पॉइंट हो, जो यहाँ पे हो या यहाँ पे हो या यहाँ पे हो, आपको इससे मतलब नहीं है। आपको ये चीज़ देखनी है कि यहाँ पे पॉइंट के आगे लिखा क्या है, इसके साथ में क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पे स्पीकर की वायर लगेगी और स्पीकर के अंदर जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसके अंदर प्लस माइनस की वायर का जैसे कलर दे रखा होता है, जैसे कि बैटरी के अंदर क्या होता है, एक लाल कलर की वायर होती है, एक ब्लैक कलर की होती है। तो ऐसे स्पीकर के अंदर भी आपको मिल जाएगी। जैसे कि इसके अंदर दे रखा है फ्रेंड, इसके अंदर हम मान लो हमारी दो स्पीकर की वायर है, तो एक हमारी काले रंग की है और एक हमारी लाल रंग की है। तो ये हमारी प्लस माइनस इस तरीके से पता चल जाता है। तो एक चीज़ है कि अगर आप स्पीकर की वायर को जोड़ रहे हो इसके अंदर, तो आप इसके अंदर जैसे कि ये हमारा प्लस वाला पॉइंट है, ये माइनस का है, तो स्पीकर की प्लस वाली वायर को आप माइनस पे भी जोड़ सकते हो और माइनस वाली वायर को प्लस पे भी जोड़ सकते हो। तो यहाँ पे तो आप उल्टी वायर को जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर आप सेम सेम जोड़ दो, प्लस वाली प्लस वाले पॉइंट पे, माइनस वाली माइनस पॉइंट पे। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो बिल्कुल साथ में यहाँ पे battery वाला पॉइंट भी लिखा हुआ है। अब यहाँ पे इसकी पहचान पहले देख लो, तो यहाँ पे देखिए बी प्लस लिखा हुआ है और बी माइनस लिखा हुआ है। आपको पता ही होगा कि battery के अंदर भी प्लस माइनस होते हैं। तो इस तरीके से अगर आपके पूरे बोर्ड के अंदर battery के पॉइंट आपको पहचानने की कहाँ पे है, तो ऐसे आप देख लिया करो। आपको पॉइंट नहीं देखना कि ये पॉइंट कहाँ पे दे रखा है, आपको ये देखना है कि पॉइंट के साथ में क्या लिख रखा है। जैसे कि यहाँ पे बी प्लस लिखा हुआ है तो ये हमारी battery के हैं, तो यहाँ पे हमारी battery की प्लस वायर लगेगी, यहाँ पे माइनस लगेगी। अब इसमें ध्यान क्या देना है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्पीकर की वायर के अंदर आप उल्टा सीधा वायर जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको battery वाली वायर के अंदर ये चीज़ कंफर्म करके लगानी है कि जो प्लस वाली वायर है वो हम प्लस में लगाएं और माइनस वाली वायर को माइनस में लगाएं। आपने अगर गलती से उल्टी वायर लगा दी है तो फ्रेंड कुछ भी हो सकता है, आपकी मेन आईसी ख़राब हो सकती है, आपकी साउंड आईसी ख़राब हो सकती है या कोई और प्रॉब्लम आ सकती है। तो battery की वायर के अंदर आप प्लस माइनस जोड़ते समय ये ध्यान रखें और इस तरीके से आप पहचान सकते हो। अब ये जो पॉइंट हैं कहीं पे भी हो सकते हैं बोर्ड के अंदर। मार्केट में काफ़ी सारे डब्ल्यू एस आठ सौ सतासी मॉडल के स्पीकर आ रहे हैं, उसके अंदर पॉइंट आपको कहीं पे यहाँ पे मिलेंगे, कहीं पे यहाँ पे मिलेंगे, तो ऐसे आपको देख लेना है। तो इस तरीके से ये चीज़ें हमें पता चल गई। अब दूसरा क्या है फ्रेंड कि काफ़ी सारे जो हमारे और भाई हैं उनके साथ क्या प्रॉब्लम आती है, कई बार बोर्ड के अंदर क्या होता है कि हमारा ये जो मोड बटन है ये ऑटोमेटिक काम करता रहता है। जैसे कि कई बार Bluetooth mode, Bluetooth mode automatic बोलता रहता है, या एफएम मोड पकड़ लेता है, या फिर कई बार हम लगाते ब्लूटूथ मोड है ये एफएम मोड पे चला जाता है। तो इस टाइप की अगर प्रॉब्लम आपके साथ भी आ रही है मोड बटन की, तो उसके अंदर क्या है फ्रेंड कि इसके अंदर आप कुछ भी नहीं कर सकते। उसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर जितने भी फंक्शन हैं, ये हमारे वॉल्यूम प्लस वाले हैं या वॉल्यूम माइनस वाले हैं या मोड बटन का है, तो ये जितने भी फंक्शन के काम होता है हमारी इस मेन आईसी से होता है। ये जो आपको आईसी दिखाई दे रही है, इस मेन आईसी के अंदर ही सारी प्रोग्रामिंग होती है, उसी हिसाब से ये हमारी बटन काम करती हैं। तो कई बार क्या होता है कि ये आईसी हमारी ख़राब हो जाती है या शॉर्ट हो जाती है, तो उस वजह से क्या होता है कि हमारे मोड बटन या वॉल्यूम प्लस वाले माइनस वाले बटन ठीक से काम नहीं करते और फिर वो हमारी चीज़ें प्रॉब्लम देने लगती है। तो ऐसी प्रॉब्लम अगर आपके साथ भी आ रही है फ्रेंड, तो आपको क्या करना है, सिंपली इस आईसी को रिप्लेस करना है। अब ये जो आईसी है फ्रेंड, अलग-अलग बोर्ड के अंदर आपको अलग-अलग नंबर की, अलग-अलग लेग की आईसी मिलेंगी। जैसे कि ये जो मेरे पास आईसी है इस टाइप की है, देख लो आप, ठीक है। और एक बोर्ड और है इसके अंदर आप देख लो इस टाइप की, ये हमारी मेन आईसी है। तो इस तरीके से आपको देख के लगाना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि आपने किसी भी बोर्ड से निकाला और लगा दिया। हाँ ये है कि आपके पास अगर पुराना बोर्ड है और सेम नंबर की आईसी है तो आप रिप्लेस कर सकते हो और ये चीज़ें आपकी रिपेयर हो जाएंगी। बिना आईसी के इसके अंदर कुछ भी नहीं हो पाएगा, सारे फंक्शन हमारे इसी से कंट्रोल होते हैं, इसके जितने भी बटन के फंक्शन हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है।
अब दूसरा क्या है फ्रेंड कि ये चीज़ें हमें अच्छे से समझ आ गया। अब हमारी ये कंफ्यूजन रहेगी कि इसके अंदर हम कैसे पहचाने भाई कौन सी हमारे स्पीकर की है और कौन सी हमारी बैटरी की है। तो इसका सबसे अच्छा तरीका क्या है फ्रेंड कि आपको इसको खोल लेना है, इस प्लास्टिक को इस तरीके से खोल लेना है। ये देखिए मैंने खोल दिया और खोलने के बाद आप इस तरीके से देख सकते हो भैया कौन सी वायर कहाँ पे है। जैसे कि ये हमारी बैटरी की वायर है तो ये हमारी बैटरी की वायर आप देख लो, ठीक है। ये बैटरी की वायर आपने देख ली तो उसके बाद जो वायर बचेगी ये हमारे स्पीकर की है। सिंपल सी बात है कि इसके अंदर और तो कुछ लगा नहीं हुआ, तो ये हमारी बैटरी लगी हुई है और ये हमारे स्पीकर की है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि ये जो स्पीकर है हमारा लो क्वालिटी वाला है, इसके अंदर आप देख सकते हो कैसी छोटी सी बैटरी लगी हुई है, तो इस हिसाब से देख लेना। तो फिलहाल हम इस पर बात नहीं कर रहे कि ये कैसी क्वालिटी वाला स्पीकर है, हम इसके पॉइंटों की बात कर रहे हैं किस तरीके से आप सीख सकते हो। तो यहाँ पे ये हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसके अंदर ये वायर को जोड़ देता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसके ऑन ऑफ के बटन की प्रॉब्लम को किस तरीके से आपको चेक करना है। तो एक बार मैं इसकी वायर को फटाफट लगा देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैंने सारी वायर को फिर से जोड़ लिया है। तो इस तरीके से आपको भी जोड़ लेना अगर आपकी वायर कोई से भी निकल जाए। अब देखिए इसके अंदर प्रॉब्लम और क्या है, जैसे कि अब इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि मैं इसको स्पीकर को ऑन कर रहा हूँ इस तरीके से, ये देखिए मैं ऑन कर रहा हूँ तो ये स्पीकर हमारा ऑन नहीं हो रहा है। और देखिए मैं इसको अब चार्ज लगाता हूँ इस तरीके से, ये देखिए मैं इसको चार्ज लगा रहा हूँ, ये मैंने इसको चार्ज लगाया और चार्ज लगाते ही आप देख सकते हो कि हमारी रेड रंग की लाइट जो है वो जलना स्टार्ट हो गई है। अब देखिए मैं बटन को फिर से देखिए ऑन करता हूँ।
The Bluetooth device is ready to pair.
तो आपने सुना फ्रेंड कि जैसे मैंने स्पीकर को ऑन करा तो ये स्पीकर हमारा ऑन हो गया, लेकिन जैसे मैं इसकी चार्जिंग पिन को हटाता हूँ तो ये स्पीकर हमारा दोबारा ऑन नहीं होगा।
Bluetooth mode.
ये देखिए इस तरीके से मैंने बंद करा और फिर से मैं ऑन कर रहा हूँ तो ये ऑन नहीं हो रहा। तो इस टाइप की प्रॉब्लम आए तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको चार्जिंग पिन को ऐसे लगा के रखना है, ठीक है। ये हमने लगा लिया। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें इनमें से किसी एक वायर को निकाल देना है।
The Bluetooth device is ready to pair.
ये देखिए स्पीकर ऑन है तो मैं इसको बंद कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे चार्जिंग स्टार्ट है।
Bluetooth.
तो सबसे पहले हमें क्या करना है, बैटरी की वायर को किसी एक वायर को निकाल देना है। देखिए इस तरीके से हम बैटरी की किसी एक वायर को निकालेंगे यहाँ से। ये मैंने निकाल दिया। ये मैंने किस लिए निकाला है फ्रेंड कि अगर आप इस तरीके से चेक कर रहे हो, यहाँ पे आपकी बैटरी भी चार्ज है और आप मल्टीमीटर से जब यहाँ पे वोल्टेज चेक करोगे तो आपको पता कैसे चलेगा कि ये जो हमने चार्जिंग पिन लगाई इसकी सप्लाई यहाँ पे आ रही है या बैटरी जो हमारी चार्ज है पहले से उसकी वोल्टेज आ रही है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक वायर को हटा देते हैं जिससे हमारी बैटरी की सप्लाई कट हो जाती है। और यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे, क्योंकि यहाँ से हमने चार्जिंग लगाया, यहाँ पे चार्जिंग लाइट भी जल रही है, तो हम यहाँ पे इस पॉइंट पे देखेंगे बैटरी वाले कि यहाँ तक वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर यहाँ पे आपको वोल्टेज मिल रही है तो आप समझ जाओ कि आपकी जो बैटरी है वो ख़राब हो चुकी है, आपको बैटरी को रिप्लेस करना है। और अगर यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रही तो फिर हम बीच में इसके कंपोनेंट्स को देखेंगे। तो इसके बीच में क्या होता है कि इस टाइप का डायोड या जीनर आपको मिलेगा। ये देखिए इस बोर्ड के अंदर हमें जीनर लगा हुआ है, ये देखिए जीनर डायोड लगा हुआ है इसके अंदर।
और यहाँ पे मेरे पास जो पुराना बोर्ड है, आपके बोर्ड में हो सकता है इस टाइप का डायोड लगा हो, डी टू लिखा हुआ है। तो इस तरह की चीज़ें आपको मिलेंगी, तो वो हम बाद में चेक करेंगे। तो सबसे पहले अब हमें क्या करना है, इस तरीके से हमने लगा दिया यहाँ पे। अब यहाँ पे हम वोल्टेज चेक करते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास मल्टीमीटर है और मल्टीमीटर को मैं डीसी 20 वोल्टेज पे सेट करता हूँ। तो देखिए इस तरीके से हम इसको सेट करेंगे। ये मैंने डीसी 20 वोल्टेज पे सेट कर लिया है और अब हम उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे इस दोनों पॉइंट पे इसको चेक करेंगे। इस तरह से आपको चार्जिंग लगा के चेक करना है। तो ये जो हमारा पॉइंट है ये बैटरी का प्लस है, थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा दूँ आपको ताकि आप देख पाओ। तो ये हमारा बैटरी का प्लस पॉइंट है और ये बैटरी का माइनस पॉइंट है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने दोनों प्रोब पे टच करा है तो आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देख सकते हो 4.9 के आसपास आपको वोल्टेज मिल रही है। इसका मतलब क्या है फ्रेंड कि यहाँ से जो सप्लाई है बैटरी कनेक्टर तक पहुँच रही है, बीच में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ये बिल्कुल ओके है। जो प्रॉब्लम है हमारी बैटरी की है, क्योंकि यहाँ तक सप्लाई अगर आ रही है आपकी बैटरी पॉइंट तक तो उसके बाद काम क्या है, बैटरी का होता है कि वो चार्ज हो। अगर आपकी बैटरी ख़राब होगी तो वो चार्ज नहीं होगी। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इसकी बैटरी को रिप्लेस करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप कंफर्म कर सकते हो कि आपकी प्रॉब्लम कहाँ पे है। कई बोर्ड के अंदर क्या होता है कि ये हमारा बीच में ना डायोड या जीना डायोड लगा होता है, ये ख़राब हो जाता है, तो इसकी वजह से सप्लाई यहाँ तक नहीं पहुँच पाती बैटरी पॉइंट तक, और जिसकी वजह से हमारी बैटरी चार्ज नहीं होती। आपको समझ में आ गई, इस तरीके से आपको चेक करना है। अब यहाँ पे हमारी बैटरी ख़राब है। अब देखिए कई बार क्या होता है कि जैसे कि अब इसके अंदर हमारी बैटरी ख़राब है, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इस बैटरी को लगा देता हूँ, इस पिन को निकाल देता हूँ। तो देखिए इस तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ से इस बैटरी वायर को निकाल देंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ एक चीज़ और, जो कि लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। सारा कुछ मैं प्रैक्टिकली करके दिखा रहा हूँ, तो आप वीडियो को भाई पूरा देखें, क्योंकि जब मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो आप भी ध्यान से देखें। ऐसा नहीं कि ये चीज़ें दो मिनट में आपको समझ में आ जाएंगी, आप एक बार अच्छे से देख लो, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और ये चीज़ें ध्यान से देखने के बाद ही समझ आती हैं। तो ये मैं बैटरी की वायर जोड़ रहा हूँ, देख के प्लस की जगह प्लस, माइनस की जगह माइनस, यहाँ पे इस वायर को मैं जोड़ देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैंने इस बैटरी को अलग से जोड़ लिया है। ये मैंने टेम्परेरी बैटरी जोड़ी है, कहीं आप सोचो कि इसको मैं फिट करने वाला हूँ, ये खाली मैं आपको चेक करा रहा हूँ। अब देखिए कई बोर्ड के अंदर क्या होता है कि जब इस तरीके से हमारी बैटरी ठीक है, लेकिन जब हम इसको यहाँ से ऑन करते हैं तो ये हमारा स्पीकर ऑन नहीं होता। तब मैं आपको बोलता हूँ कि आप क्या करो, सबसे पहले बैटरी की वोल्टेज चेक करो और उसके बाद अपने ऑन ऑफ बटन को शॉर्ट करके देखो। तो यहाँ पे देखिए जो बैटरी की वोल्टेज चेक करनी होती है वो किस तरीके से चेक करनी होती है। मान लो ये बैटरी आपकी लगी हुई है और आपको सबसे पहले क्या करना है, बैटरी की वोल्टेज चेक करनी है। यहाँ पे जैसे कि ये डीसी 20 वोल्टेज पे सेट है, तो हम सबसे पहले क्या चेक करेंगे, बैटरी की वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने चेक करा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 3.4 या 5 के आसपास हमें वोल्टेज मिल रही है, ठीक है।
ये मिल रही है ना इतनी, तो इतनी वोल्टेज में आपका स्पीकर ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारी जो battery है वो तो चार्ज है, उसके बाद भी कई बार हमारा स्पीकर ऑन नहीं होता, हम बटन को यहाँ से घुमाते रहते हैं, ऊपर नीचे करते हैं, ऑन नहीं होता। तो मैं आपको बोलता हूँ उसकी आप शॉर्ट करो। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले battery की वोल्टेज चेक कर लेनी है। तो यहाँ पे battery हमारी चार्ज है। अब हम इसे डायरेक्ट यूज करके देखेंगे कि डायरेक्ट ऑन करके देखते हैं शॉर्ट करके। तो देखिए किस तरीके से करना होता है। इस तरीके से आपको चिमटी लेनी पड़ेगी, कोई भी आप चिमटी ले सकते हो या दो वायर का टुकड़ा ले सकते हो। और थोड़ा सा ना मैं इसको जूम कर लेता हूँ इस तरीके से, ये देखिए। तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो पॉइंट है इसको देखिए आप ध्यान से, इस इस पॉइंट को और इस पॉइंट को हम शॉर्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा पॉइंट आ रहा है इसका जीनर डायोड से होके इस वाले पॉइंट पे आ रहा है। तो एक आपको पॉइंट ऐसा देखना है जो कि हमारे डायोड से या फिर जीनर से आता हो। तो ये हमारा जीनर यहाँ पे लगा हुआ है और इस वाले बोर्ड के अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या होता है, इस तरह का डायोड लगा होता है। तो इसका भी एक पॉइंट हमारा इसी बटन पे जा रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे भी हमने देख लिया। तो यहाँ पे जीनर लगा हुआ है, तो इसका जो पॉइंट है यहाँ पे आ रहा है इस दो पॉइंट पे। तो ये दोनों पॉइंट तो सेम हो गए क्योंकि ये आपस में जुड़े हुए हैं। और एक पॉइंट हमारा ये अकेला बच रहा है, तो इस पॉइंट को हम ऐसे शॉर्ट करके देखेंगे। तो देखिए मैं इसको शॉर्ट करके देखता हूँ ऑन होगा कि नहीं होगा। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने शॉर्ट करा तो आप देख सकते हो हमारा स्पीकर ऑन हो गया। तो इस तरीके से फ्रेंड, जब भी आपके स्पीकर में ऐसी प्रॉब्लम आए कि आप अपने बटन को ऑन कर रहे हो और उसके बाद भी आपका स्पीकर ऑन नहीं हो रहा है, तो आपको सबसे पहले क्या चेक करना है, इसकी battery की वोल्टेज को चेक करना है। battery की वोल्टेज मैंने आपको बता दी है कि लगभग 3.4 के आसपास आपकी battery चार्ज होनी चाहिए। और उसके बाद फ्रेंड, अगर आपकी battery चार्ज है तो आपको सिंपली इस तरीके से कोई चिमटी लेनी है, उसकी मदद से इसको शॉर्ट करके देख लेना है। अगर यहाँ से भी ये शॉर्ट करने पे ऑन नहीं हो रहा है फ्रेंड, तो फिर आप समझ जाओ कि इसकी जो मेन आईसी होती है वो कहीं ना कहीं हमारी ख़राब होगी, या फिर मेन आईसी में लगे जो कंपोनेंट्स होते हैं वो कई बार ख़राब हो जाते हैं। तो ऐसे में चांस बहुत कम हो जाता है। अगर यहाँ से ऑन नहीं हो रहा तो फिर बहुत कम चांस हो जाता है, क्योंकि फिर उसके बाद प्रॉब्लम चली जाती है हमारी मेन आईसी के अंदर। तो इस तरीके से फ्रेंड, जहाँ अगर बाहरी प्रॉब्लम है तो वहाँ तक तो रिपेयर करना बहुत ईजी होता है, लेकिन प्रॉब्लम आईसी में आ जाए तो आईसी रिपेयर नहीं होती, आपको आईसी को रिप्लेस करना होता है और उसी सेम नंबर की आपको आईसी लगानी पड़ेगी, तभी आपका स्पीकर काम करेगा। तो इस तरीके से ये बेसिक चीज़ें हैं जो कि मैंने आपको इस video के अंदर बता दी है और आप इस तरीके से अच्छे से वायरिंग को भी समझ के लगा सकते हो। जैसे कि वायर के बारे में मैंने आपको बता दिया, बटन को किस तरीके से शॉर्ट करना है वो मैंने आपको बता दिया, चार्जिंग पिन को लगाने के बाद battery पॉइंट तक सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही वो कैसे चेक करना है वो मैंने आपको बता दिया। तो इस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप चेकिंग कर लेनी है, आप अपनी प्रॉब्लम के हिसाब से चेक कर सकते हो। तो Umeed Karta Hu फ्रेंड कि आपको हमारी ये video पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी ये video पसंद आए तो video को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।